Welcome back to my channel SV plus. Hey guys, I am Shivam Tripathi. UPSC और आरआरबी का एग्जाम देने वाले छात्रों के लिए महामैराथन Biology का सेल थ्योरी पर है मेरा अगला लेक्चर है। आइए देखते हैं आज हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। पहला तो हम लोग जहाँ तक पढ़ चुके हैं उसके आगे हम लोगों को पढ़ना है धमनियाँ रिक्तिकाएँ के बारे में, दूसरा कोशिका चक्र के बारे में पढ़ेंगे और फिर तीसरा कोशिका विभाजन के बारे में पढ़ेंगे। इतनी सारी चीज़ों को आप आज हम लोग विस्तार रूप से कवर करेंगे। तो देखिए को जो है धमनियाँ रिक्तिकाएँ क्या होती हैं। रिक्तिकाएँ जो है तरल पदार्थों पदार्थों से भरी संरचनाएँ होती हैं। कैसी संरचना होती हैं? तरल पदार्थों से भरी संरचना होती है या कोशिका कोशिका यानी सेल की संरचना है। पादप कोशिकाओं में व्यापक रूप में पाई जाती हैं, यानी धमनियाँ रिक्तिकाएँ जो होती हैं पादप कोशिकाओं में व्यापक रूप में पाई जाती हैं और जो है विभाज्योतक कोशिकाओं में जो है रिक्तिकाएँ अधिक संख्या में पाई जाती हैं, जबकि परिपक्व कोशिकाओं में रिक्तिकाएँ बड़ी और कम होती हैं। आगे अगर देखें कि प्रत्येक जो रिक्तिका के चारों ओर होती है वो एक झिल्ली से घिरी होती है, जिसे क्या कहते हैं, जिसे रिक्तिका कला या क्या कहते हैं, टोनोप्लास्ट कहते हैं। तो अगर आया टोनोप्लास्ट क्या कहते हैं, तो टोनोप्लास्ट जो है रिक्तिका के चारों ओर एक झिल्ली घिरी होती है जिसे रिक्तिका कला या टोनोप्लास्ट कहते हैं। रिक्तिका के अंदर भरे हुए तरल पदार्थ को क्या कहते हैं, रिक्तिका रस कहते हैं। इसमें अनेक प्रकार के कार्बनिक और अकार्बनिक पदार्थ घुले रहते हैं। तो ये सब बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन देखिए इसमें विभिन्न प्रकार के खनिज लवण, कार्बोहाइड्रेट, एमाइड और रंग अपशिष्ट पदार्थ जो है उल्लेखनीय है। इसमें रिक्तिका का जो मुख्य कार्य क्या है, रिक्तिका का मुख्य कार्य जो है इस भित्ति को बनाए रखना में विशेष योगदान और भंडारण के कार्य में सहायता प्रदान करना। आगे का जो बात है वो बहुत महत्वपूर्ण हमारे लिए है कि ये जो है इसमें एक ही लाइन ये सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि पुष्पों तथा फलों की रिक्तिकाओं में एंथ्रोसाइनिन, एंथ्रोसाइनिन होने के कारण इसका रंग लाल, गुलाबी और नीला होते हैं। यानी पुष्पों की जो रिक्तिकाएँ, पुष्प या फलों की रिक्तिकाएँ होती हैं उसमें क्या पाया जाता है, तो ध्यान रखना एंथ्रोसाइनिन पाया जाता है। क्या पाया जाता है, एंथ्रोसाइनिन। इसी कारण उसका रंग क्या होता है, लाल, गुलाबी या नीला होता है। आगे देखेंगे कोशिका चक्र के, के बारे में क्या होता है कोशिका चक्र। तो कोशिका चक्र देखिए, एक कोशिका के बनने से लेके उसके विभाजन तक जो संतत कोशिकाओं में जन्म और समस्त प्रक्रियाएं होती है वही कोशिका चक्र है। यानी एक कोशिका बनी वह जब विभाजित होती है उतने समय के दौरान जो भी चक्र प्रक्रिया होती है वही कोशिका चक्र होता है। समसूत्री विभाजन के बाद दो अन्य केंद्रकों में बच जाते हैं, जिसके परिणाम स्वरूप एक मात्र कोशिका दो सभी संतत कोशिकाओं का जन्म होता है। तो ये सब बहुत नहीं महत्वपूर्ण, इसमें महत्वपूर्ण जो आगे फैक्टर है इसमें यह महत्वपूर्ण है कि जो है समसूत्री विभाजन समसूत्री विभाजन व अंतरावस्था को सम्मिलित रूप को क्या कहते हैं? कोशिका चक्र कहते हैं। इसका एक लाइन देखिए, इस समसूत्री विभाजन व अंतरावस्था के सम्मिलित रूप जो होता है उसी को कोशिका चक्र कहते हैं। यानी कोशिका चक्र किसे होता है? समसूत्री विभाजन और अंतरावस्था, इन दोनों के जो है मिले हुए स्वरूप को क्या कहते हैं? कोशिका चक्र कहते हैं। आगे देखिए, अंतरावस्था क्या है? अंतरावस्था इंटरफेज, समसूत्री कोशिका विभाजन की अवस्था यम अवस्था। ये यम अवस्था क्या दिया है इसको जान लीजिए कि जो कोशिका चक्र है वह चार चरणों में उसकी जो है मतलब प्रक्रिया पूरी होती है। तो पहले जो चरण को उसको जीवन कह, जीवन, ठीक है, जीवन ये है जीवन अवस्था या प्रारंभिक जो है वृद्धिकाल अवस्था कहते हैं। और दूसरा चरण यस अवस्था होते हैं, इसमें डीएनए और आरएनए का इससे संश्लेषण होकर जो है सारी प्रक्रियाएं होती हैं। और तीसरा चरण जो होता है वो जी टू अवस्था होता है। और चौथा चरण जो होता है वो यम अवस्था होता है। यम अवस्था में क्या होता है? समसूत्री विभाजन जो है इसी अवस्था, इसी प्रक्रिया के चक्र में शुरू होता है समसूत्री विभाजन। तो वही समसूत्री विभाजन की अवस्था जो है यम अवस्था है। तथा जीवन यस और जी टू अवस्था के सम्मिलित रूप को क्या कहते हैं? अंतरा अवस्था नाम दिया गया है। यानी जीवन यस और जी टू इन सम्मिलित अवस्था को क्या कहते हैं? अंतरावस्था कहते हैं। इसे इंटरफेज इसीलिए कहते हैं क्योंकि यह दो विभाजन के मध्य की अवस्था है। इंटरफेज क्यों कहा जा रहा है? क्योंकि ये दो विभाजन के मध्य की अवस्था है। यानी जीवन यस तथा जी टू अवस्थाओं में मुख्यतः कोशिका उपापचयी क्रियाओं के माध्यम से विभाजन के लिए तैयार होती है। अब देखिए कोशिका विभाजन क्या है। कोशिका विभाजन से प्रश्न बनते हैं, तो कोशिका विभाजन के बारे में जान लिया जाए आगे। तो कोशिका विभाजन की क्रिया में सभी सजीवों को एक निश्चित समानता पाई जाती है। ये जो कोशिका विभाजन का बात कह रहे हैं, जो कोशिका विभाजन है, इस क्रिया में सभी सजीवों में एक निश्चित समानता पाई जाती है। कोशिका विभाजन की क्रिया में होने वाली मुख्य घटनाएँ कोशिका केंद्रक में होती हैं। कहाँ होती हैं? कोशिका केंद्रक में सभी घटनाएँ होती हैं। वैज्ञानिक विचरो जो थे उन्होंने अठारह में बताया, क्या बताया कि नई कोशिकाओं का जन्म पूर्ववर्ती या पहले से विद्यमान कोशिकाओं से ही होता है। विचरों ने यह बताया था। आगे देखिए, जो मातृ कोशिका है, आगे देखिए, जो मातृ कोशिका है में अनेक संतत कोशिकाओं या सेल का जो जन्म देने की प्रक्रिया ही कोशिका विभाजन कहलाती है। यानी मातृ कोशिका यानी जो मूल रूप से पहले से कोशिका उपस्थित रहती है वह जो है मतलब तीन प्रक्रिया होती है इसकी। तो वही से जो मातृ कोशिका यानी पहले से मौजूद कोशिका होती है उसी के जो विभाजन से अलग संतत कोशिकाओं का जन्म होता है वही क्या कहलाता है? कोशिका विभाजन कहलाता है। एक कोशिका के बनने से लेकर उसके विभाजित की संतत कोशिका के जन्म तक की समस्त प्रक्रियाओं को कोशिका चक्र कहते हैं। यहाँ पहले जान लीजिए आप लोग। और समस्त जीवों में उसके क्षतिग्रस्त ऊतकों के पुनर्उत्पादन, शारीरिक वृद्धि, नवीन अंगों की वृद्धि, लैंगिक और अलैंगिक जनन में कोशिकाओं की महत्वपूर्ण भूमिका है। आगे देखें कि कोशिका विभाजन के प्रकार, तो कोशिका विभाजन तीन प्रकार की होती है। कौन कौन प्रकार होती है? अर्धसूत्री विभाजन, जिसे क्या कहते हैं, एमाइटोसिस कहते हैं, अर्धसूत्री विभाजन या एमाइटोसिस। दूसरा है अर्धसूत्री विभाजन या मियोसिस, और तीसरा क्या है, सूत्री या समसूत्री विभाजन माइटोसिस। नई कोशिकाओं की आवश्यकता केवल नष्ट कोशिकाओं के बदलने के लिए नहीं होता, बल्कि उस घाव, चोट या समस्त जो है मरम्मत करने के लिए व प्रजनन के लिए आवश्यक है। नई कोशिकाओं या कोशिका विभाजन के फलस्वरूप बनती है एक कोशिका दो नई एक समान कोशिकाओं की उत्पत्ति कोशिका विभाजन द्वारा होता है। अब कोशिका के प्रकार देखिए, कोशिका जो है तो इन तीन कोशिका जो विभाजन तीन प्रकार की होती है, इसको भी आगे पढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले हम कोशिका के प्रकार पढ़ लेते हैं कि कोशिका कितने प्रकार की होती है। तो कोशिका दो प्रकार की होती है, कौन कौन सी, प्रोकैरियोटिक कोशिका और जो है यूकैरियोटिक कोशिका। प्रो का मतलब क्या होता है, प्रिमिटिव। प्रिमिटिव का मतलब प्राचीन प्रकार का, जान लीजिए प्राचीन या पूर्व प्रकार का जो है, या प्रारंभिक प्रकार जिसे कहते हैं, प्रोकैरियोटिक का मतलब होता है। आगे देखिए, प्रोकैरियोटिक प्रारंभिक केंद्रीय कोशिका जीवाणु या जीवाणु, विषाणु व बैक्टीरिया नीले हरे शैवालों में पाई जाती है। यानी प्रोकैरियोटिक जो कोशिकाएं होती हैं, प्रोकैरियोटिक एक केंद्रीय कोशिका किसमें किसमें, जीवाणु हो गया, विषाणु हो गया, बैक्टीरिया, नीले और नीले हरे शैवालों में। आगे देखिए तो और इसकी जो रचना है, रचना की दृष्टि से देखें तो प्रो का मतलब क्या होता है, प्रिमिटिव यानी आदि या प्रारंभिक कहलाती है। इन कोशिकाओं में केंद्रक कला न होने के कारण केंद्रक में पाए जाने वाले न्यूक्लियोप्रोटीन यानी डीएनए और आरएनए कोशिका द्रव्य में स्वतंत्र रूप से बिखरे होते हैं। यानी जो इसके केंद्रक होते हैं, इस कोशिका होते हैं उसमें केंद्रक नहीं पाए जाते हैं, तो केंद्रक ना पाए जाने की अवस्था में डीएनए और आरएनए पूरे कोशिका में स्वतंत्र रूप से जो है क्या होते हैं, बिखरे हुए होते हैं। अगला है, इस, इसके गुणसूत्रों में क्या नहीं पाया जाता है, तो हिस्टोन नामक प्रोटीन का अभाव होता है। बहुत महत्वपूर्ण बात कही गई है कि जो है प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में जो है क्या होता है, इसके गुणसूत्रों में हिस्टोन नामक जो प्रोटीन होता है इसका अभाव होता है। और इन कोशिकाओं में केंद्रक कला, इन कोशिकाओं में केंद्रक कला एवं कोशिकांग, कोशिकांग जो होते हैं स्पष्ट रूप से नहीं पाए जाते, इनका अभाव होता है, कोशिकांगों का अभाव होता है। यानी यही जान लीजिए कि प्रोकैरियोटिक मतलब कि प्राचीन प्रकार नहीं, पूर्ण रूप से डेवलप नहीं होती हर चीज़ जो है इधर उधर जब ऐसे पड़ी रहते हैं, जैसे मतलब केंद्रक नहीं पाया गया, डीएनए आरएनए समस्त चीज़ें उसमें नहीं होती, कुछ ही चीज़ें होती हैं।
अगला है यूकैरियोटिक। यूकैरियोटिक का मतलब ही आप समझ गए होंगे कि यूकैरियोटिक यानी पूर्ण रूप से डेवलप जो हो गई वो यूकैरियोटिक प्रकार की कोशिकाएं हो जाएंगी। यूकैरियोटिक कोशिकाओं के केंद्रक कला से घिरे होते हैं। इसमें विकसित कोशिकांग पाए जाते हैं। विकसित कोशिकांग का मतलब हर चीज़ उपलब्ध होते हैं। क्या क्या जैसे हो गया कोशिका के समस्त अंग हो गए, माइटोकॉन्ड्रिया, गाल्जी का, तमाम चीज़ जो होती हैं वो सारी चीज़ विकसित अवस्था में पाई जाते हैं। ये कोशिकाएं पूर्ण रूप से विकसित कोशिकाएं होती हैं। यूकैरियोटिक कोशिकाओं में केंद्रक पदार्थ क्या होते हैं? प्रोटीन, आरएनए और डीएनए कोशिका द्रव में सीधे संपर्क में नहीं आते हैं। ये पदार्थ केंद्रक द्रव के समीप संपर्क में रहते हैं। इन कोशिकाओं में केंद्रक, देखिए आगे जो है, इन कोशिकाओं में केंद्रक झिल्ली केंद्रक के चारों ओर नहीं पाई जाती हैं, वह इनमें केवल क्या है, क्रोमेटिन पदार्थ ही पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं? क्रोमेटिन पदार्थ ही पाए जाते हैं, इसलिए केंद्रक, केंद्रक काय कहते हैं। और इसमें जो है राइबोसोम सत्तर यस प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? कैसे? सत्तर यस प्रकार के होते हैं। यानी प्रोकैरियोटिक कोशिका में, सॉरी यूकैरियोटिक कोशिका में पाए जाने वाले राइबोसोम सत्तर यस प्रकार के होते हैं। जब इतनी चर्चा हो ही गई तो इन दोनों का तुलनात्मक अध्ययन भी कर लें कि प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक कोशिका जो है क्या होते हैं, इसमें क्या जो है तुलनाएं हैं ये देख लिया जाए। ये कोशिकाएं अर्ध विकसित होते हैं। जो प्रोकैरियोटिक कोशिकाएं होती हैं ये अर्ध विकसित होते हैं और ये पूर्ण रूप से डेवलप होते हैं, यानी अधिक विकसित होते हैं। इसमें जो है क्या नहीं पाया जाता है? केंद्रक नहीं पाया जाता है, इसमें केंद्रक पाया जाता है। डीएनए प्रोटीन के साथ नहीं होता, इसमें प्रोटीन के साथ डीएनए होता है। कोशिका विभाजन असूत्री होता है और इसमें क्या होता है? कोशिका विभाजन समसूत्री व अर्धसूत्री होता है। क्या होता है? समसूत्री व अर्धसूत्री होता है। केंद्रक कला इसमें नहीं पाया जा रहा है, इसमें केंद्रक कला पाया जाता है। गुणसूत्र एकल होते हैं और इसमें बहुत गुणसूत्र होते हैं। इसमें विकसित माइटोकॉन्ड्रिया लवक विकसित और न्यूक्लियस नहीं होते हैं। क्या क्या नहीं होते? न्यूक्लियस नहीं होते, माइटोकॉन्ड्रिया लवक ये सब विकसित अवस्था में नहीं होते। इसमें सब पूर्ण रूप से विकसित अवस्था में होते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया लवक न्यूक्लियस सब विकसित अवस्था में पाए जाते हैं। आगे देखिए तो ये प्रायः जीवाणु और नील हरित शैवालों में पाए जाते हैं। यानी जो प्रोकैरियोटिक कोशिका कहाँ पाए जाते हैं? जीवाणु और नील हरित शैवालों में पाए जाते हैं। ये सभी जीव जंतुओं में पाए जाते हैं। इसमें कोशिका भित्ति प्रोटीन व कार्बोहाइड्रेट की बनी होती है। बहुत महत्वपूर्ण है, यही डायरेक्ट क्वेश्चन हिट करता है कि जो है प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है, तो प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट की बनी होती है। और इसको भी ध्यान रखिए कि यूकैरियोटिक कोशिकाओं की कोशिका भित्ति कैसे बनी होती है, तो सेलुलोज की बनी होती है। ध्यान रखना है क्वेश्चन। गाल्जी का केंद्रक झिल्ली लाइसोसोम केंद्रक व जो है सेंट्रियोल अनुपस्थित होते हैं इसमें, और इसमें सब चीज़ अनुपस्थित होते हैं, यानी गाल्जी का केंद्रक झिल्ली लाइसोसोम केंद्रक और सेंट्रोल उपस्थित होते हैं। प्रकाश संश्लेषण जो है इसमें अर्धसूत्री प्रकार का होते हैं, इसमें जो है क्लोरोप्लास्ट में होता है प्रकाश संश्लेषण। लिंग प्रजनन नहीं पाया जाता है, इसमें लिंग प्रजनन पाया जाता है। इसमें श्वसन तंत्र प्लाज्मा झिल्ली से होता है, इसमें स्वतंत्र तंत्र माइटोकॉन्ड्रिया में होता है।
इसमें लैंगिक जनन नहीं होता है, इसमें लैंगिक जनन होता है। इसके राइबोसोम जो है सत्तर एस प्रकार के होते हैं, इसमें अस्सी एस प्रकार के राइबोसोम पाए जाते हैं। तो हम लोग कोशिका विभाजन पढ़ रहे थे और कोशिका विभाजन इस पढ़ रहे थे तो उसमें अर्धसूत्री विभाजन तीन प्रकार के बताए थे, अर्धसूत्री विभाजन और असूत्री विभाजन, सूत्री या समसूत्री, ये सब विभाजन होता है तीन प्रकार के। तो पहला जो है असूत्री कोशिका विभाजन, यह विभाजन आदिम जीवों, जीवाणु, कवक, प्रोटोजोआ, शैवाल आदि में देखा जाता है। इसमें प्रत्यक्ष केंद्रक विभाजन नहीं देखा जाता है। केंद्रक पहले से लंबा हो जाता है और फिर जो है क्या होता है, फिर सीधे दो भागों में विभाजित होकर अलग-अलग हो जाता है। प्रत्येक भाग में एक संतत केंद्रक होता है। क्या होता है कि असूत्री विभाजन में एक जैसे कोशिका है, कोशिका जो है पहले क्या होगा, पहले जो है फैल जाएगा, उसके बाद में बीच से टूट जाएगा और दो भागों में विभाजित और दोनों में केंद्रक पाया जाएगा, जो है केंद्रक होता है। तो इस तरह इससे विभाजित होता है, इस प्रकार आसूत कोशिका विभाजन होता है। आगे देखिए, आगे आपका समसूत्री विभाजन है। समसूत्री विभाजन में क्या होता है जान लीजिए कि ये परोक्ष कोशिका विभाजन कहा जाता है इसे। और माइटोसिस शब्द का प्रयोग जो है सर्वप्रथम किसने किया था, तो वाल्टर किसने किया था, वाल्टर फ्लेमिंग द्वारा जो है सर्वप्रथम किया गया था। और उन्होंने कोशिका विभाजन का नाम माइटोसिस दिया था। क्या दिया था, माइटोसिस जो है पहली बार इन्होंने नाम दिया था, जिसका अर्थ होता है धागे का निर्माण। वास्तव में माइटोसिस जो है अर्थ केंद्रक विभाजन है, परंतु व्यवहारिक रूप में यह शब्द व्यवहारिक रूप में यह शब्द जो है केंद्रक और कोशिका द्रव्य दोनों के विभाजन के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इस प्रकार कोशिका विभाजन शरीर के कायिक कोशिकाओं में होता है। इस प्रकार के कोशिका विभाजन में मात्र कोशिकाएं विभाजित होकर दो नई संतत कोशिकाएं बनती है और समसूत्री विभाजन में निरंतर प्रक्रिया चलती रहती है। समसूत्री विभाजन में एक जटिल प्रक्रम है जो कई चरणों में पूरा होता है। समसूत्री विभाजन जो है पांच चरणों में पूरा होता है। यह बहुत बड़ी प्रक्रिया होती है समसूत्री विभाजन का। अगला है अर्धसूत्री विभाजन। तो अर्धसूत्री विभाजन जो है वो सर्वप्रथम इसका प्रयोग किसने किया था, बीजमैन ने इसकी खोज किया था। इसका नाम जो है फार्मर तथा मोरे ने इसका नाम जो है रखा था 1905 ईस्वी में। कोशिका विभाजन केवल जनन कोशिकाओं में होता है, यानी इस प्रकार का जो कोशिका विभाजन होता है वो केवल जनन कोशिकाओं में होता है। इस कोशिका विभाजन के द्वारा जंतुओं में शुक्राणु, इस कोशिका विभाजन के द्वारा जंतुओं में शुक्राणु और अंडाणु एवं पादपों में नर एवं मादा युग्मक बनते हैं, जिसे जिसमें गुण गुणसूत्रों की संख्या क्या होती है, आधी रह जाती है। इसी कारण जो है कोशिका विभाजन की न्यूनकारी कोशिका विभाजन भी कहा जाता है। गुणसूत्रों की संख्या आधा होना युग्मकों का निर्माण के समय होता है, जिसमें क्या होता है कि जिसमें जो है युग्म, युग्मक जनक जो होते हैं, जनन युग्मक जनक कहते हैं। युग्मकों में सामान्य गुणसूत्र की संख्या आधी ही संख्या में मौजूद रहती है, इसी कारण इसमें आगुणित कोशिका कहते हैं। आगुणित कोशिका में गुणसूत्रों केवल एक ही प्रतिलिपि मौजूद होती है। शुक्राणु व अंडाणु जो है संयोजित होकर युग्मों का निर्माण करते हैं। बहुत फर्जी जानकारी दी हुई है, तो हम लोग डायरेक्ट जो है चलते हैं, इन दोनों में अंतर देख लें। से इसमें अर्धसूत्री विभाजन और ये क्या है, समसूत्री विभाजन है, इसके बारे में डायरेक्ट आगे चलते हैं। तो आगे है सूत्री विभाजन और सूत्री विभाजन की तुलना, इसमें सारी जानकारियां निहित हैं, तो हम लोग डायरेक्ट यही देख लेते हैं क्या है। कोशिका केवल एक बार विभाजित होती है, कोशिका केवल एक बार विभाजित होती है। कोशिका विभाजन इसमें जो है अर्धसूत्री में क्या होता है कि कोशिका दो बार विभाजित होती है, जो है अर्धसूची विभाजन और दूसरा है अर्धसूची विभाजन दो। इसमें क्या होती है, कार्य कोशिकाओं के साथ साथ उन कोशिकाओं में होता है जो आगुणित, द्विगुणित और बहुगुणित हो सकते हैं। इसमें क्या होता है, सिर्फ द्विगुणित कोशिकाओं में, जर्म कोशिकाओं में होता है। और पूर्वावस्था अल्पावस्था यानी कुछ ही घंटों में होती है, और पूर्वावस्था प्रथम अपेक्षा के दीर्घ यानी कई दिनों तक चलने वाली प्रक्रिया है। पूर्वावस्था सरल होती है, इसमें क्या होती है, बहुत ज़्यादा जटिल होती है। पांच उपावस्थाएं पाई जाती हैं, क्या क्या होती हैं, लेप्टोटीन, जाइगोटीन, पैकोटीन और क्या होता है, लिप्टोटीन और जो है डाइकाइनेसिस। और नंबर फाइव देखिए, सिनेप्सिस नहीं होता इसमें। और इसमें क्या होता है, पूर्ण अवस्था के दौरान जो है समजात गुणसूत्रों का सिनेप्सिस होता है। आगे है पूर्वावस्था के दौरान गुणसूत्रों में नॉन सिस्टर क्रोमेटिडों के बीच के खंडों का विनिमय नहीं होता है। दो समजात गुणसूत्रों में गैर सिस्टर क्रोमिडो क्रोमेटिडों के बीच जो है जीन विनिमय के दौरान खंडों का विनिमय होता है। प्रत्येक गुणसूत्र दो क्रोम क्रोम क्रोमेटिडों का बना होता है, जो एक जो है क्या होता है, सेंट्रोमियर द्वारा जुड़े होते हैं। और प्रत्येक युगली में चार जो है क्रोमेटिड और दो जो है क्या होते हैं, सेंट्रोमियर होते हैं इसमें। और गुणसूत्र पूर्वावस्था के आरंभ में द्विगुणित हो जाते हैं, इसमें क्या होते हैं, एकल रूप से दिखाई देते हैं। मध्यावस्था में सभी जो है क्या होते हैं, सेंट्रोमियर एक ही तल पे आ जाते हैं, इसमें क्या होते हैं, दो तल में अन, अनुक्रमित हो जाते हैं, एक दूसरे के समांतर होते हैं। और मध्यावस्था में प्लेट द्विगुणित गुणसूत्रों की बनी होती है और मध्यावस्था की जो प्लेट होती है युग्मित गुणसूत्रों की बनी होती है। सेंट्रोमेयर विभाजन के पश्चात होता है। सेंट्रोमियर इसमें क्या होता है, पहले जो विभाजन में नहीं होता है, सेंट्रोमियर जो है दूसरे विभाजन में विभाजित होते हैं। आगे देखिए, इसमें क्या होती हैं, तंतु अवस्था में पूरी तौर पे लुप्त हो जाते हैं। इसमें क्या होता है कि तंतु अवस्था पूरी तरह से लुप्त नहीं होते हैं और केंद्रीय अवस्था में पुनः दिखाई देने लगते हैं। इसमें केंद्रीय अवस्था में दोबारा नहीं दिखाई देते हैं। सूत्र विभाजन में गुणसूत्रों की संख्या जो है कोई परिवर्तन नहीं होता है। इसमें क्या होते हैं, द्विगुणित होकर घट घटकर अगुणित रह जाते हैं। संतत कोशिकाओं की जीनी संरचना पूर्णतः जनन कोशिकाओं की जीनी संरचना के समान होती है। इसमें क्या होती हैं कि इसमें जो है संतत कोशिकाओं की जो जीनी जनक कोशिकाएँ होती हैं जीनी संरचना से भिन्न होती हैं और संतत कोशिकाओं के गुणसूत्रों में जंतु जीन व मातृ जीन दोनों होते हैं। इसमें क्या होते हैं, माइटोसिस अपेक्षाकृत अल्प अवधि में होता है, इसमें दीर्घ अवधि तक होता है। इसमें माइटोसिस टूट टूट कर वृद्धि और टूट फूट की मरम्मत जो है वनस्पतिक और अलैंगिक रूप जनन करने वाले जनन का आधार होता है। इसमें क्या होता है, मियोसिस लैंगिक जनन क्रोमोसोम की संख्या के विभिन्न पीढ़ियों के में नियत बनी रहती है और साथ ही जीवों में अलग पीढ़ियों की अनुवांशिक विविधता भी आ जाती है। तो आज के लेक्चर में बस इतना ही, लेकिन अगला क्लास हमारा महत्वपूर्ण होने वाला है। आज का क्लास तो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं था, लेकिन अगला क्लास महत्वपूर्ण होने वाला है क्योंकि उसमें हम गुणसूत्रों की संरचना के बारे में डिस्कस करेंगे, डीएनए आरएनए क्या होता है इसके बारे में मतलब डिस्कस करेंगे और उसके अंतर के बारे में डिस्कस करेंगे, और कुछ जो है जैसे ट्रिप हेलिक्स के जनक कौन है और ट्रेनिक्स क्रोड के जनक जो है, इन सब के बारे में चर्चा करेंगे कि इन्होंने अपना क्या विचार क्या राय दिया था, इनके बारे में हम कल चर्चाएँ करेंगे। तो कल का क्लास बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो आज बस इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद, thanks for watching.